हेलो पेरंट्स वेलकम बैक टू माई चैनल बेबी और मॉम लाइफ स्टाइल फ्रेंट्स बच्चों के लिए किसमिस के फायदे किसमिस से रिलेटेड साथ रेवर्डी इस वीडियो में आपको बताने जब वाली हूँ जो आपके बच्चे की उपरी प्रॉप्लम्स को करेंगी बट उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें साथी बैल आइकन को प्रेस कर लें तो स्टाट करते हैं आज का वीडियो फ्रेंट्स किसमिस अंगूर से तय 3 मिलीग्राम होता है किसमिस कब जुको खत्म कर देती है साथी साथ खासी जुखा में भी बहुत आराम पहुंचाती है फ्रेंट्स तो इस वीडियो में मैं आपको से कुछ टिप सेयर करने वाली हूं प्लीज वीडियो को ध्यान से देखिएगा ताकि आपके बच्चे को इ प्लीज जुखा में चाहिए इसके साथ दूद पीने वाले बच्चों को किसमिस पीस कर उसमें सहथ मिला कर दे सकते हैं सेकेंड टिप है बच्चों को अधिकतर कबज की सिकायत रहती है और ये बीमारी सेहत की दुस्मन है इसलिए अगर किसमिस को रात भर भीगो कर किसमिस मिला कर खिला दे इससे भी बच्चे को आराम बिलेगा थर्ड पॉइंट है सेहत और तंदृस्त के लिए किसमिस एक अच्छी टॉनिक का काम करती है अगर आपका बेबी सुस्त रहता है तो किसमिस खिलाने से उसमें ताकत और चुस्ती आती है हर पैरंट्स अपने बेबी को चुस्त और दुरुस्त देखना चाहते है उसके लिए आप डेली रात में आठ से 10 किसमिस और एक से दो बादाम रात में भिंगो दे और सुबह बादाम को छील कर पीस ले किसमिस भी पीस ले फिर दूद में मिलाकर पिला दे इससे बच्चे मोटे और सेहत मन्त ह लेकिन आपको ये थ्री मन तक डेली खिलाना होगा एक दो हफ़ते में मोटा करना चाहते हैं तो ये नुसका काम नहीं आएगा फ्रेंड्स फोर्थ टिप है आजकल आपने देखा होगा बच्चों के बाल बहुत पतले होते हैं और कहीं कहीं तो बाल होते ही नहीं हैं इसे में आपकिसमिस और एलोवीरा को पीस कर बच्चे के सिर की स्केल्प पर लगा दें रैगुलर इसके इस्तमाल से बच्चों के बाल बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत निकलेंगे गंजापन भी दूर हो जाएगा उनके बाल बहुत ज़्यादा घने और मोटे हो और बहुत देखने में सुन्दर भी लगेंगे फिफ्ट पॉइंट है बच्चों को खासी होने पर बादाम मुलेठी और मुनक्का के बीच निकाल कर पीस लें लगबख 100-100 ग्राम सारी चीजें लेनी हैं पीसने के बाद उसकी छुटी-छुटी गोलिया बना ले जब बच लग जाता है या फिर वो किसी भी चीज को करने की कोसिज भी नहीं करता है तो हो सकता है उसका एनरजी लेविल बहुत ज़्यादा कम हो या वो थकावट रहती हो उसके बादी में ऐसे में आप उसे किसमिस खिलाएं इससे दिल और दिमाग मजबूत होता है और उसकी बाद को ताकत भी मिलती है सेवन्थ पॉइंट है खून की कमी अगर आपके बच्चे में खून की कमी है तो किसमिस आपके बच्चे के खून की कमी को दूर करता है बहुत से बच्चों में खून की कमी हो जाती है ऐसे में आप किसमिस या किसमिस के लड्डू बना कर खिलाएं आप अपने बच्चे को खिलाएं, बच्चे बहुत ही मज़े से खाते हैं, सबके बच्चे खाने पीने बहुत नकरे दिखाते हैं, तो उनके लिए कुछ नई नई चीजे ट्राइ करते रहें, ताकि वो आराम से इन चीजों को खा ले, फ्रेंट्स हमें अपने बच्चों को खिलाने के लिए हर मुम्किन कोसिस करनी चाहिए ताकि हमारे बच्चों की भी सेहत अच्छी हो सके फ्रेंट्स ये वीडियो आपके लिए कितना इंफॉर्मेटियो रहा अगर थोड़ा बहुत भी इंफॉर्मेटियो लगा हो तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करिए साथ ही साथ सेयर करिए और मेरे चैनल पर पहली बार आए है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजेगा थेंक यू फॉर वाचिंग दिस वीडियो मिलते हैं अगले वीडियो के साथ और ने टॉपिक के साथ तब तक के लिए बाइ बाइ फ्रेंड